कैसे हूं आप लोग तो बहुत रिक्रेस्ट आ रही थी कि मजरे के काम में क्या क्या करना पड़ता है और क्या काम होता है और मजरा कैसा होता है तो कुछ मजरा के बारे में बताएं एक मैंने वीडियो डाला था वो कभी करीब 20,000 गया उसका और कमेंट में आया कि आप सिर्फ काम के आपने बताया नहीं तो दोस्त मैं आपको दिखाना चाहता हूं बिल्कुल मजरे का नहीं करना पड़ेगार और कितनी सेलरी होगी कितनी तनखा होगी मतलब और क्या काम होगा तो सबसे पहले मैं आपको यह दिखाता हूं कि यह जो मजरे का काम है जो आपको दिख रहें पेड़ यह मजरा ही है यह पूरा मजरा है लेकिन अभी यह बंध है अभी पता ने क्यों बंध है क्योंकि अभी गर् में ज्यादा बक्रियां चाहे उट वेगारा नहीं रख सकते हैं और साइब कोई कारण होगा यह मजरा बंद है लेकिन सबसे पहले हम अप्रुपतारे मजरे के काम में आपको क्या करना पड़ेगा मैं आपको बताता हूं सबसे जितनी बड़ी पेड़े को मजरे काम में पानी आपको डालना पड़ेगा और पाई कि यहां जहां पानिक खोल देना है कि और रची आरी बनाता í ऐसे अपने गाउं में खेत बना होता है खेत में जो आरी बनाते हैं धारी वह एक सारे पेड़ों में पानी पहुँंच जाएगा कि पहला काम करने दूसरा काम आपको क्या करना पड़ेगा कितने सवी होते हैं वो पूरी रखते यहां कितने सवी Speaking तो आपको क्या रखते हैं उनके उपर है अगर बकरी रखते हैं तो सबसे पहले अगर आपको बकरी रखते हैं तो उनका चारा दाना पानी यह सब आपको इंतजाम करना पड़ेगा दूसरा काम मजरे में तीसरा काम आपको क्या करना पड़ेगा अगर बकरी का दूद होता है या उसका बकरी का बच्चा होता है तो आपको एनी टाइम वहां रहना है यहीं मजरे में आपको रात और दिन दोनों 24 गंता ड्यूटी होता है और बकरी को कहां रखते हैं कैसे रखते हैं यह भी आपको हम वीडियो में दिखाते हैं आज हम घुच गया है मजरे के बीच में लेकिन और उनका घर कैसा होता है यह भी हम आपको दिखाएंगे अभी तो फिलाल सारा घर फूटा-फूटा हुआ ह और हम बता दे रहे हैं कि मजरे के कामें कैसे क्या करना पड़ता है बकरीया नहीं है बाकी सब सेल है बकरीया आदमी सार तक होगा लेकिन कहीं होगा पता नही Stream तो यह लंबी वीडियो होगी थोड़ा देखना और हम उपको बता रहे हैं कैसे देखिए यह घिरावा है यह घिरावा दिया हुआ है इसको घेर कर उपर से जो जोपड़ी लगाते हैं अपने गाउं में इसने उपर से जो फजूर के पेड़े गिरे हुए पर लगा देते हैं और लगाने के बाद इनका बक्री का घर बन जाता है और घर बनने बाद बक्री इसी में रहती है है तो यहाँ आपने को बांध दीया जाएगा येो च्ठा होता है or यूलते हैं अ Awards अरस हे आपको एक तीसरा काम मेंने बताया कि मजरा में आपको बकरी का सेवा पानी करना पड़ेगा चाहे हूर चाहे बकरीत हो जाहे भेडिया जो भी हो आपको इसाल सेवा पानी करना है बस आपका मजरे में काम यही होता है और खजूर वजूर होता है तो आपको तोड़ना है अगर आपको चहड़ने आता है तो चहड़ सकते हैं तोड़ सकते नहीं तो उसके लिए आदमी दूसा रहेगा तो यह मजरा है बिल्कुल अभी बन और यह सामने बहुत अच्छा पूराना स्पीला है जो अच्छा लग रहा है देखने में दूर से आए सो पास चलते हैं हम तो हमने आपको काम बताया पहला काम मजरे में पानी डालना है पीड़ों में दूसरा बक्री हो चाहिए उठों जो भी उसका देख भाल करना है तीसरा एक्षिवेट रहना है यानि हर्दम आपको 24 भंड़ा ड्यूटी पर रहना है तो दिन में रात में जो भी हो वक्रिया बच्चा दे दिया तो उसको देख भाल करना है और दूर वगरा निकाल सकते हैं तो यहीं ड्यूटी होती है मजरे का कोई थाज ड्यूटी नहीं होती है लेकिन सबसे प्रब्रम वाली बात यह होती है दोस्ति आदमी मजरे में इसलिए रहना चाहता है कि वह आउट एरिया में होता है जैसे यह आउट एरिया है आप कहीं जा गाउं दिहात में होता है 200-300 कुछ हट कर तो गाउं को समझ लीजिए यह देखिए पानी का पाइस है इससे पानी आप डाल सकते हैं तो यह मजड़े का काम में यही होता है और मन नहीं लगता इसलिए कि लोग कि वह दिखाल पहल सीटी में रहना चाहता है यह नहीं चाहता कि हम कोई दिहात में रहें खंजल में रहें सब को चाहता है कि हम अच्छे जगर है वह इसलिए मजड़े में उनका दिल नहीं लगता और मन नहीं लगता इसलिए लोग आते हैं और भाग जाते हैं यह देखिए म जो पहले का जिसका मालिक था उसका घर हो और बीए होगो बन पड़ा हुआ घॉत right कि हम आपको बाहर से दिखा दे रहे हैं थाने जमाने का तो यह बलकुल बन आघाली हैं 5 24 T का मालिक का होगा अब और यहां सोड के कही Damn अर बस चला गया ऊंदर भी बिलकुल घरी है बिलकुल देखे आप घर हैं तो यह देखे जो कि बिलकुल घर है पुराने जमाने का है इस पुराने जबाने का अधैं की तो मज़ी है कि आखिए Amnets समान हाद के सब्झा सामने मालिक उसी। लेकिन अभी फिला लिए मालिक नहीं है चला गया है चांव को अच्छा जो अब हम बात कर लेते हैं जो काम करते हैं jsudko कहां रखा जाता है मजरों में होता है के ऊंप का घर कुछ पास नोता है करें उनका बहुत दूर होता है उनका दिक्कत क्या पर उनको आने जाने में डिकत होता है, जो पास हता हुआ उनके लिए कोई दिकत नहीं, वह अपना जब दिल करे आ सकते हैं और जा सकते हैं। लेकिन यहां पर लगता है जैसे कोई कीषिक का काम चल वहा है कि इस मजरे में आदमी रहते हैं लेकिन अब आया हूं तो कोпарक्व नहीं पर लिक्ताइट जाली बनाओ यहां पर मलेखे लगता है उघ्याली अगेरा कि ऐसा ऐसा हो जो घेरा है ना हम आपको अंदर से लिखाते हैं कि आज मजरे का पूरा वीडियो बताते हैं और तंखा की बारे में हम बात करते हैं तो आपको 12-1400 सेलरी होगी लेकिन जो भाई मजरे में आता उनका तंखा बहुत अच्छा होता है अच्छा पैसा कमाते हैं क् इस फिरी होते दिन भर और बकरी महीने में चे एक दो बर बच्चा देगी जो ठोड़ी देगी और पानी डालने का गहंते का काम होता है तो आप बगल में दूसरा मजरे में भी काम कर सकते हैं और आप वहां से पैसा ले सकते हैं दूसरे साथी से बात करके महीने का 500 700 800 1000 पर में यहींनी 2200 पर मिल गया अगर ऐसे करके दो तीन मजरे में एक मेरा दोस्त है कि उसने दो मजरे में एक मजरे में आया है लेकिन दो तीन मजरे काम पकड़ा है करीब खर्याने का है कि उनिज़ा ऐसे से समय सी कुछ पालोष मारना है बकाले किने कुछ piùत त spiritual कमा लुए दिक्त वाला लोग को मन नहीं लगता लोग रहते नहीं इसे नहीं कमा नहीं पाते हैं इसने मजरे के नाम से डरते हैं और इस डरना भी चाहिए क्योंकि वह बहुता केले जंगल में रहना पड़ता है इनको तो देखें यह बक्रियों का घर ऐसा बनता है यह बक्री का घर है यह पहला है व कि इसी में बक्री को रखते हैं तो आपको तंखा बता दिया मैंने आपको सारा डिटेल बता दिया तंखा 12-1400 रुपया होगा आप बगल में काम भी कर सकते हैं आपका दिल करें तो आप नहीं भी करें लेकिन यही मजरे का काम है तूरा पानी डालना बक्री का देखभाल करन स्क्यारा देना और बक्रियों को देख़ाल करना बीमार होगे जैसे अपने गाउं में घर के बक्री बच्च चप पालते हैं उसी तरह तो बस यही काम था दोस्त अगर वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब और लाइक करते रही और ऐसे वीडियो में अप्लोड करता रहूंगा और यह देख लिए पूरा मजराई है इसमें अगर और एक फाइदा इनको और है जो खजूर होता है न यह यह बेच देते है तो वीडियो बहुत लंपा हो गया है तो चलते हैं इसलियक दिए मिलते हैं आपको सबिक्वा के ग deliver हुआ है यह बकरी का घर है यह यह ङुसा आदमी को अगलबगल काहीं होंगे तो चलते हैं वीडियो लंबा है doll बाई वीडियो चल लगे तो बताना लाइक क54 का